नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो हम देखेंगे वैदिक संस्कृति से संबंधित प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि श्रेष्ठ या कुलीन। अगला क्वेश्चन है, इसमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है तंबाकू। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है पशुपालन। अगला क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक संस्कृत काल किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि एक हजार ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विधि निर्माता कौन है? अगला क्वेश्चन है, प्रथम विधि निर्माता कौन है? इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है मनु। अगला क्वेश्चन है, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृत के बारे में सूचना दी गई है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है ऋग्वेद में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है सबसे पहला है वेद, उसके ब्राह्मण, अरण्य और फिर उपनिषद। अगला क्वेश्चन है, वेदों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है चार। अगला क्वेश्चन है, कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है श्रीमद् भगवत गीता। अगला क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है श्रमण। अगला क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृत का काल किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए, जो कि 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक। अगला क्वेश्चन है, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है शुल्ब सूत्र। अगला क्वेश्चन है, भारत के राज चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है मुंडक उपनिषद से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है सामवेद को। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध दास राज युद्ध किस तट पर लड़ा गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि है परुष्णी।
अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में संपत्ति का मुख्य रूप क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि है गोधन। अगला क्वेश्चन है, आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी जो कि है पंजाब में। अगला क्वेश्चन है, मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए जो कि है जैमिनी। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी जो कि है दसवें। अगला क्वेश्चन है, पुराणों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि है अट्ठारह। अगला क्वेश्चन है, वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो कि है बादरायण। अगला क्वेश्चन है, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी जो कि है उलूक कड़द। अगला क्वेश्चन है, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी जो कि है एक बटे छह। अगला क्वेश्चन है, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी जो कि है धर्मशास्त्र के काल में। अगला क्वेश्चन है, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि है प्रकृति की। अगला क्वेश्चन है, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि है इंद्र के लिए। अगला क्वेश्चन है, शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि है ज्यामिति। अगला क्वेश्चन है, अस्तोमा सदगमय कहाँ से लिया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि है ऋग्वेद से। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में निसक से जाने जाते थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि है स्वर्ण आभूषण। अगला क्वेश्चन है, वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन है क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी जो कि है नौवां मंडल। अगला क्वेश्चन है, उपनिषद पुस्तकें हैं। तो उसका सही आंसर ऑप्शन डी जो कि है दर्शन पर। अगला क्वेश्चन है 800 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि ब्राह्मण युग से। अगला क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र जो कि संबोधित है देवी सावित्री को किस पुस्तक में मिलता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है जो कि है ऋग्वेद में। अगला क्वेश्चन है, न्याय दर्शन को प्रचारित किया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी जो कि है गौतम ने। दोस्तों आज का अगला और आखिरी क्वेश्चन है, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जो कि है पतंजलि।